Good morning everyone, good morning everyone, good morning. जल्दी से जल्दी बताइए आपको आवाज़ आ रही है? तब तक जो मैं टेलीग्राम चैनल के ऊपर अपनी क्लास शेयर कर देता हूं ताकि बाकी बच्चे भी जुड़ जाएंगे। जी गुड मॉर्निंग, गुड मॉर्निंग सबको, गुड मॉर्निंग जी। आ रही है आवाज़? गुड मॉर्निंग जी। चलिए जी करते हैं स्टार्ट अपने सेशन को। धीरे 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 बच्चे अपने आप जुड़ते चले जाएंगे। तो आज हमारा सेशन में सेट नंबर है फोर और इस वीडियो को लेके आ रहा हूं मैं, मेरा नाम है doctor Vipan Goyal. Haryana civil services का जो एग्ज़ाम है उसके लिए हम क्वेश्चन डिस्कस कर रहे हैं और आप हरियाणा का कोई भी एग्ज़ाम है उसके लिए भी आपको हेल्प करेगा और इंडिया में कोई भी एग्ज़ाम आपको हेल्प करेगा ये वाला सेशन, ठीक है। तो ठीक है, चलिए बढ़ते हैं आगे। आगे बढ़ने से पहले आपको बता दें कि यहाँ आप मुझे डिफरेंट सोशल मीडिया के ऊपर फॉलो कर सकते हैं। टेलीग्राम चैनल के ऊपर आपको हंड्रेड परसेंट यहाँ पे फॉलो करना है क्योंकि यहाँ पे हर वीडियो लेक्चर की नोटिफिकेशन यूट्यूब से आए ना आए यहाँ पे टेलीग्राम चैनल के ऊपर आपको मिलती है। प्लस जो है आप मुझे इंस्टाग्राम के ऊपर भी फॉलो कर सकते हैं dr vipan goyal के नाम से। टेलीग्राम चैनल के ऊपर मेरे एक लाख छत्तीस हज़ार प्लस बच्चे जुड़े हुए हैं, तो आप भी आके यहाँ पर जुड़ सकते हैं। और मेरे दो पेड कोर्सेज आते हैं। One is a ten thousand M C Q course जिसके अंदर हम chapter wise M C Q discuss करते हैं यहाँ पे डिटेल में। यहाँ पे चैप्टर वाइज एमसीक्यू तो है ही हैं, अलग से स्टेट पीसीएस के लिए, यूपी यूपीएससी ईपीएफओ के लिए, एसएससी रेलवे के लिए और डिफेंस एग्जाम के लिए भी मैंने अलग से फोल्डर यहाँ पे बनाए हैं। और आने वाले एक महीने के अंदर बहुत सारी चीज़ें जो हैं मैं इन तीनों फोल्डर्स के अंदर डालने वाला हूँ। पहले मैं फोकस कर रहा हूँ अपने जो मेरा कुछ पार्ट रह गया है सब्जेक्ट वाइज जो चैप्टर वाइज क्वेश्चन है उनको मैं ख़त्म करूँगा पहले, और विद इन मतलब पंद्रह पंद्रह बीस दिन के अंदर मैंने मैक्सिमम खत्म कर देना है चैप्टर वाइज वाला पार्ट की, मतलब सारा ही खत्म हो जाना है आपका। उसके बाद जो है मैं ऐसे धूम मचानी है इन तीनों फोल्डर के अंदर कि आप कहेंगे कि सर क्या क्या क्वेश्चन करवा रहे हो, ठीक है। और बस देख लेना जो भी है, जो भी आपके पास आप जो है आपके पास जिनके पास टेन थाउजेंड एमसीक्यू कोर्स है, जीएस कोर्स के अंदर जो है हमारा थियरी कोर्स है ये, और इसके अंदर ये वाला कूपन कोड लगाना है। अब आप इन कोर्सेज को परचेज कहाँ से कर सकते हो? दो जगह से, StudyIQ ऐप से और या फिर वेबसाइट से study I Q dot com.
जैसे ही आप इसको ओपन करेंगे आपको स्क्रीन के ऊपर नजर आएगा होम पेज। यहाँ पे दिखेगा best selling courses, view all का बटन। इस व्यू ऑल के बटन को दबाना, जैसे ही आप दबाएंगे टेन थाउजेंड एमसी कोर्स दिखेगा तीसरे नंबर के ऊपर और जीएस कोर्स आपको नजर आएगा चौथे नंबर के ऊपर। जो भी आपको कोर्सेज अच्छे लगते हैं तो परचेज कर सकते हैं। समझ आया जी? चलिए जी, फर्स्ट क्वेश्चन देखिए जी और आंसर देने की कोशिश कीजिए। देखो, अगर तुम लोगों ने पढ़ना नहीं है ना, ये जो बच्चे बीच में बातें कर रहे हैं, मैं इन लोगों को ब्लॉक भी करवा सकता हूँ। मैं पहले बता रहा हूँ, मुझे क्लास में सीरियसनेस चाहिए। मुझे ऐसी बातें करने वाला कोई इंसान नहीं चाहिए कि हाँ जो दूसरे बच्चों को आ, मतलब बातें करने में यहाँ पे बिजी कर रखा है। ठीक है, सो पढ़ लो, मैं बता दूँ। ठीक है, अगर इसमें से आप में से किसी बच्चे ने अब इसके बाद कोई आपस में बात करी, ठीक है, बात करो, मैं मना नहीं करता, लेकिन ऐसे कि हाँ इधर उधर की बातें करी तो मैं उस बंदे को यहाँ पे ब्लॉक करवा दूंगा। मैं पहले बता रहा हूँ आप लोगों को, समझ आया? पढ़ने की तरफ ध्यान रखा करो। मैं यहाँ पे पढ़ाने आता हूँ आप लोगों को, मेरी उसके पीछे कितनी मेहनत है, ठीक है। आप लोगों को मजाक लगता है ये चीज़ें। इसके बाद अगर किसी ने यहाँ पे कुछ भी लिखा ना, ब्लॉक करवाऊंगा मैं। समझ आ गया तुम लोगों को? चलो क्वेश्चन देखिए जी क्या कहता है, which of the following is an allied activities of agriculture. कृषि से संबंध कार्यकलाप कौन सा है? मतलब एग्रीकल्चर के साथ कौन सी चीज़ें इसमें से संबंधित हैं। एग्रीकल्चर का मतलब क्या हो गया यहाँ पे, प्राइमरी, आपका प्राइमरी के साथ जुड़ गया, प्राइमरी जो है आपका सेक्टर के साथ जुड़ जुड़ चुकी हैं। तो हमारे तीन सेक्टर होते हैं, प्राइमरी, सेकेंडरी और टर्शरी। सेकेंडरी सेक्टर होता है इंडस्ट्री का, टर्शरी सेक्टर होता है सर्विसेज का, और प्राइमरी सेक्टर होता है एग्रीकल्चर और उसके साथ जो भी एक्टिविटीज़ जो होती हैं हमारे यहाँ पे। तो यहाँ पे जो आपकी अलाइड एक्टिविटीज़ है एग्रीकल्चर के साथ वो क्या जुड़ती है। अगर मैं इंडस्ट्रीज़ की बात करूँ तो ये सेकेंडरी सेक्टर की बात हो गया। मनी लैंडिंग की बात करूं ये आपका सर्विस सेक्टर में जा सकता है, थर्ड सेक्टर में जाएगा। इंश्योरेंस की बात करूंगा तो ये भी टर्शरी सेक्टर में जाएगा। लाइव स्टॉक पशुपालन की अगर मैं बात करूंगा तो ये आपका एग्रीकल्चर में आएगा, यानी कि प्राइमरी एक्टिविटी में आएगा। पशुपालन के साथ और क्या चीज़ें आ सकती हैं, जैसे लाइव स्टॉक पशुपालन, एनिमल हस्बेंड्री जिसे हम कह देते हैं, और आपका जैसे फॉरेस्ट्री हो गया, ये आपका पोल्ट्री फार्म्स हो गए, ठीक है, फिशिंग हो गया, वो सारा एग्रीकल्चर और उसके साथ जो भी एक्टिविटीज़ होती हैं उसके साथ जो लगा होता है। समझ आया? तो इस क्वेश्चन का जो आंसर बनेगा वो बनेगा B option is the correct answer. B option, livestock is the correct answer. समझ आया जी? B option is the right answer. Yes. अच्छा, अगर आपसे पूछा कि तीनों तीनों कल्चर में से, तीनों सेक्टर में से सबसे ज़्यादा पैसा कहाँ से आता है, जीडीपी का शेयर किस में से आता है, तो जीडीपी का शेयर आता है टर्शरी सेक्टर में, ठीक है। और सबसे कम किस में आता है, सबसे लेस लेस अमाउंट किस में आती है, प्राइमरी सेक्टर में आती है। हालांकि हमारे देश में सबसे ज़्यादा जो लोग हैं वो प्राइमरी सेक्टर में काम करते हैं, लेकिन सबसे पहले सबसे कम पैसा भी उसी सेक्टर से आता है। क्लियर हो गया आप लोगों को जी? अगला बताइए, The finely painted cotton fabric made in Golconda was called. Golconda के अंदर जो है आपका कौन सा फेमस जो है कॉटन फैब्रिक के ऊपर जो है ये करते थे। देखिए हिस्टोरिकली अगर मैं बात करता हूँ, जो कलमकारी पेंटिंग होती है इसको आप क्या कहते हैं, कलमकारी पेंटिंग को कहते हैं पट्टचित्र, पट्टचित्र कहा जाता है, पट्टचित्र, ठीक है। सो इसका मतलब पता क्या है, पत्ता, पत्ता, पत्ता मतलब जो लीव होता है, और चित्र मतलब पिक्चर, जो पत्ते के ऊपर चित्र बनाया जाता था, पिक्चर बनाई जाती थी, तो that is called Pattachitra, ठीक है, that is called Kalamkari. और ये आपके साउथ इंडिया में देखने को आपको मिलता है, खास करके गोलकुंडा सल्तनत के टाइम पे ये देखने को आपको मिली थी। और इसमें तीनों चीज़ें, हिंदू, जैन, हिंदू, बुद्धिज्म और जैन, तीनों धर्म की चीज़ें जो हैं इसमें दर्शाई जाती हैं। तो ये आपका आंसर बनेगा Kalamkari is the correct answer. समझ आया जी, Kalamkari is the correct answer. Pattachitra, yes, क्योंकि कलम का मतलब हो गया कलम और कारी मतलब जो भी चित्रकारी वहां पे कर रहे हैं। और एक चीज़ आपको और बताना हूँ, बता देता हूँ कि ये टैमरिंड से, इमली के उससे करते हैं, टैमरिंड से करते हैं, इमली से करते हैं, इमली जो लगा लेते हैं उससे आपकी डिजाइनिंग वगैरह करते हैं यहाँ पे। समझ आया जी, आंसर इसमें बी ऑप्शन बनेगा right answer, Kalamkari. This is a Kalamkari painting, जहाँ पे सारे धर्मों का वर्णन है, धर्मों की चीज़ें यहाँ पे करी जाती हैं यहाँ पे, पट्टचित्र जी जी बिल्कुल, आंध्र प्रदेश, उड़ीसा, ये इन एरियाज में देखने को आपको मिलते हैं। इंडिया में, नेपाल में भी देखने को आपको मिलती है कलमकारी जी, बिल्कुल है, बिल्कुल है, बहुत ज़्यादा इंडिया में बहुत ज़्यादा प्रचलित है पटचित्र। अगला देखिए, फादर ऑफ इंडियन सिनेमा किसे कहा जाता है? फादर ऑफ इंडियन सिनेमा, जिन्होंने पहली फीचर मूवी बनाई थी, that is Raja Harishchandra, Raja Harishchandra बनाई थी 1913 में, और इनका जो नाम है वो है दादा साहेब फाल्के। आंसर इसमें क्या बनेगा, वन ऑप्शन बनेगा राइट आंसर। दादा साहेब फाल्के जी को बोला जाता है, इंडियन सिनेमा का फादर बोला जाता है। आंसर इसमें वन ऑप्शन बनेगा, करेक्ट आंसर बनेगा दादा साहेब। तभी इनके नाम के ऊपर जो अवार्ड है ये दिया जाता है, दादा साहेब फाल्के अवार्ड। अगला बताइए, the murder of Archduke Ferdinand and his wife triggered of which of the following events. मैंने आपको बताया था कि जो आपका फर्स्ट वर्ल्ड वॉर हुआ था उसका वो रीज़न क्या था, ऑस्ट्रिया, ऑस्ट्रिया का जो पर्सन इन्होंने किंग है जो मार दिया था, मतलब प्रिंस मार दिया था, उसकी वाइफ को मार दिया था, जिसके कारण ये चीज़ें देखने को आपको मिली थी। सर्बिया जो है सर्बियन किंग को मारा गया था, सर्बिया आज़ाद हो गया था ओटोमान एम्पायर से, तो तीन चार अलायंस बन गई थी वहाँ पे। इन अलायंस क्या बनी थी आपकी, जैसे जर्मनी बन गया था, इटली बन गया था, जर्मनी, इटली, ठीक है, ये आपकी अलायंस बन चुकी थी। और उधर दूसरी साइड के ऊपर जो है रशिया, ब्रिटेन और रशिया बन चुके थे और यहाँ पे जर्मनी, जर्मनी, इटालियन और हंगरी, ऑस्ट्रिया जो है ये बन चुके थे। और अगेन ये दोनों का आपस में युद्ध हुआ और रीज़न यही था इस चीज़ को, ठीक है, इस चीज़ का ही रीज़न था क्योंकि सर्बिया ने इंडिपेंडेंस ली थी ओटोमान एम्पायर से और Ottoman empire that is Germany से, तभी जो है ये चीज़ें देखने को आपको मिली। तो ये सारा जो पंगा खड़ा हुआ था ये एट द एंड कहाँ पे जो हुआ that is the first world war के अंदर देखने को आपको मिला। और फर्स्ट वर्ल्ड वॉर देखने को मिली 1914 और 1418 से। और आपका फर्स्ट वर्ल्ड वॉर के टाइम पे जो जो जीता हुआ देश था that is Britain, ठीक है, ब्रिटेन, रशिया और ब्रिटेन, रशिया ये जो है लोग जीत गए थे, समझ आया, फ्रांस वगैरह। यस, आंसर इसमें क्या बनेगा जी, आंसर इसमें क्या बनेगा, सी ऑप्शन बनेगा right answer, first world war. Clear हो गया। और उसके बाद मैं आपको एक चीज़ बताना चाहूँगा कि फर्स्ट वर्ल्ड वॉर के बाद एक ट्रीटी ऑफ वर्सैलिस साइन हुई थी और ट्रीटी ऑफ वर्सैलिस जो है जर्मनी के ऊपर बहुत ज़्यादा इन्होंने पैसा लगा दिया था कि जो है ये पे करेगा, जिससे जर्मनी जो है ख़त्म हो चुका था, पूरा का पूरा ऑटोमैन एम्पायर ख़त्म हो गया था। और ट्रीटी ऑफ वर्सैलिस उसके बाद जो है आपकी एक ऑर्गेनाइजेशन भी बनाई गई थी यहाँ पे, Indian labour organisation, international labour organisation, clear, जिसके हेडक्वार्टर कहाँ पे हैं, that is in the Geneva. और गाय राइडर अभी इनके चेयरपर्सन हैं, प्रेसिडेंट हैं इंडियन इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन के। आंसर इसमें सी ऑप्शन बनेगा राइट आंसर। बल्कान वॉर उसी टाइम पे देखने को मिली थी 1913 के अंदर, 1913-14 के अंदर देखने को आपको मिली थी जी, 12-13 के अंदर, सॉरी 1912 और 13 के बीच में देखने को आपको मिली थी। और सेकंड वर्ल्ड वॉर कब हुई थी, 39 से 45 के बीच में। और मैंने आपको क्रीमियन वॉर के बारे में बताया था, याद है आपको, कल कल हमने क्वेश्चन डिस्कस किया था द फ्लोरेसेंस, ठीक है, जो नाइटिंगेल फ्लोरेसेंस, जो लाइट ऑफ लैंप जिनके जिनके हाथ में होता था और uh, सारी जगह के ऊपर जो है वो नर्सिंग करती थी और सैनिटेशन का प्रॉपर ध्यान रखती थी, तो वो आपका इनके साथ संबंधित था। समझ आया जी। लीग ऑफ नेशन भी बना है, बिल्कुल, इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन भी बना था, लीग ऑफ नेशन भी बना था, बिल्कुल सही कह रहे हो, समझ आया। हाँ, लेबर डे कब होता है, फर्स्ट मई को। तो इस क्वेश्चन का आंसर इस C option is the correct answer, ठीक है, फर्स्ट वर्ल्ड वॉर के नतीजे। नेक्स्ट देखिए, नेहरू ट्रॉफी जो है ये कौन से खेल के साथ संबंधित है जी, नेहरू ट्रॉफी जो है ये किसके साथ संबंधित है, ये आपका क्वेश्चन है, ठीक है, ये मैं क्वेश्चन छोड़ के जाऊंगा, ये आपके लिए है, आप बताएंगे जी, ये क्वेश्चन आपके लिए है, ये क्वेश्चन आपका है, आप मुझे बताएंगे। एक नेहरू ट्रॉफी और नेहरू कप दोनों सेम है या गलत है, मतलब अलग अलग है, दोनों आप मुझे कमेंट सेक्शन में लिख के बताएंगे। ये सिंपल सा क्वेश्चन है, थोड़ा सा दिमाग आपका भी चलना चाहिए, गूगल करना, ठीक है जी, ये देख के बताना मुझे क्या है।
अच्छा, फीफा वर्ल्ड कप कहाँ होने वाला है? कतर, 2022 का, कतर में। अगला देखो, Sound waves can not travel through a. Sound wave जो है वो कभी भी ट्रेवल नहीं कर सकती। कहाँ से ट्रेवल नहीं कर सकती? Can not travel through a, sound waves can not travel through a, कहाँ से ट्रेवल नहीं कर सकती, ये बात कर रहा है। देखिए साउंड वेव्स को ट्रेवल करने के लिए मीडियम की ज़रूरत होती है, हम बात कर, बहुत बार बात करी है, और इसीलिए इसको मैकेनिकल वेव्स कहते हैं। और ये मैकेनिकल लॉन्गिट्यूडनल वेव्स हैं, लॉन्गिट्यूडनल यानी कि लंबाई में चलती हैं ये, लॉन्गिट्यूडनल इस तरीके से। समझ आया? अगर मैं कॉपर वायर की बात करता हूं तो कॉपर वायर ऑब्वियसली बात है मीडियम है। सिल्वर स्लैब की बात करूं ये भी आपका मीडियम है। ग्लास प्रिज्म की बात कर रहा हूं ये भी आपका मीडियम है। वुडन हॉलो, हॉलो मतलब खाली है अंदर से और वैक्यूम है अंदर, तो वहां पे आपका नहीं ट्रेवल करेगी। वैक्यूम में कभी भी साउंड ट्रेवल नहीं करती। आंसर इसमें क्या बनेगा? डी ऑप्शन बनेगा राइट आंसर। अंदर होलो के अंदर जो है ट्रेवल नहीं करती। क्लियर जी, डी ऑप्शन बनेगा करेक्ट आंसर बनेगा, बिल्कुल सही। डी ऑप्शन बिल्कुल राइट आंसर बनेगा, वैक्यूम में ट्रेवल नहीं करती। ये क्वेश्चन बहुत सिंपल क्वेश्चन है, मैंने बहुत बार आपको ये एक्सप्लेनेशन में समझाया है आप लोगों को कि एक्ट के ऊपर क्वेश्चन पेपर में पूछे जाते हैं तो कौन-कौन से एक्ट कहाँ कहाँ पे होते हैं, तो इनकरेक्ट बोलना है कि कौन सा कथन जो है गलत है। वाइल्ड लाइफ कंजर्वेशन एक्ट की बात करें 1972, ये बिल्कुल आपका सही है। वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट की बात करें सही है ये। प्रोजेक्ट टाइगर 1973, ये भी आपका पॉइंट बिल्कुल सही है। प्रोजेक्ट एलिफेंट 1992, ये भी आपका पॉइंट सही है। एनवायरनमेंट प्रोटेक्शन एक्ट 1984, ये आपका गलत है क्योंकि एनवायरनमेंट जो है 1986 के अंदर देखने को मिला था। आंसर इसमें डी ऑप्शन बनेगा, करेक्ट आंसर बनेगा। D option is the correct answer, ये आपका पॉइंट बनेगा राइट आंसर, डी ऑप्शन। समझ आया आप लोगों को जी? और मैंने आपको हमेशा बताया है दो तीन चीज़ें और, दैट इज बायोडाइवर्सिटी एक्ट भी याद कर लीजिए, जैविक विविधता एक्ट 2002 का था, ठीक है, और फॉरेस्ट एक्ट था 1927 का, और फॉरेस्ट पॉलिसी आपकी 88 में भी बनी थी, और एक्ट आपका 27 का भी था। इन्वायरमेंट के साथ मैंने दो तीन चीज़ें आपको बताई हैं। क्या, एक तो यूनाइटेड नेशन इन्वायरमेंट प्रोग्राम आपको याद करना है, हेडक्वार्टर कहाँ पे है, नैरोबी कीनिया के अंदर है। और एक ग्रीन पीस ऑर्गेनाइजेशन है जो आपका इन्वायरमेंट के लिए काम करती है, जिसके हेडक्वार्टर एम्स्टर्डम में है, नीदरलैंड की कैपिटल। और इन्वायरमेंट डे होता है 5 जून को, 5 जून को इन्वायरमेंट डे होता है। और इन्वायरमेंट के साथ क्या चीज़ें जुड़ सकती हैं और क्या जुड़ सकता है इन्वायरमेंट के साथ पॉइंट, हाँ हमारे देश में इन्वायरमेंटल केसेस हैंडल कौन करता है, एनजीटी, नेशनल ग्रीन ट्राइब्यूनल, जो 2010 में बना था। हेडक्वार्टर इनके मेनली कहाँ पे है, दिल्ली के अंदर। क्लियर। और अच्छा कमेंट सेक्शन में लिख के बताओ एनजीटी के, एनजीटी के चेयरपर्सन कौन है, <clears throat> एनजीटी के नेशनल ग्रीन ट्राइब्यूनल के चेयरपर्सन कौन है, ये जल्दी से जल्दी कमेंट सेक्शन में लिख के आप बताएंगे। समझ आया? आंसर इसमें डी ऑप्शन बनेगा। आपका भी दिमाग थोड़ा सा ख़राब होना चाहिए। मैं सोच लिया है कि मैं बहुत आपको खुली छूट दे, दे रहा हूँ कि हाँ मैं ही सब कुछ बता देता हूँ, लेकिन अब मैं कुछ क्वेश्चंस आपको बीच बीच में ऐसे पूछा करूँगा ताकि आपका भी दिमाग थोड़ा सा ख़राब हो कि मैं ही थोड़ा सा नहीं मेहनत करूँगा, आप भी मेहनत करो, आपका भी दिमाग ख़राब होना चाहिए, ठीक है। आपको भी लगना चाहिए कि मेहनत कैसे करी जाती है। दो क्वेश्चन दिए हैं मैंने आज, तो देखता हूँ कि कितना आप कितनी मेहनत करते हैं अपने आप के ऊपर।
सिर्फ बातें करने आ जाते हो यहाँ पे। चलो जी, which of the following is not a quantitative, which of the following is not a quantitative tool of the money supply used by the RBI? जल्दी से जल्दी बताइए, इनमें से क्वांटिटेटिव टूल कौन सा नहीं है। क्वांटिटेटिव मतलब संख्या, संख्या मतलब पैसा, तो पैसे की चीज़, क्वांटिटी की बात चल रही है यहाँ पे। क्वांटिटेटिव टूल जो होते हैं, जैसे कि आपका, अ, बैंक रेट की बात करूँ, ठीक है, सीआरआर की बात करता हूँ, कैश रिजर्व रेशियो, एसएलआर की अगर मैं बात करता हूँ, और लिक्विडिटी एडजस्टमेंट फैसिलिटी की बात करें, ओ-, ओपन मार्केट ऑपरेशन की बात करें, मार्जिनल स्टैंडिंग फैसिलिटी की बात करें, तो दीज आर ऑल द, अ, ये रेपो रेट की बात करें, रिवर्स रेपो रेट की बात करें, दीज आर ऑल द आपका क्वांटिटेटिव कंट्रोल देखने को आपको मिलता है। तो इसमें con-, क्वांटिटेटिव कंट्रोल कौन सा नहीं है, तो भाई हमारा डी ऑप्शन बनेगा, marginal requirement is not the आपका, अ, जो है क्वांटिटेटिव। ये आपका क्या है, क्वालिटेटिव कंट्रोल है, क्वालिटेटिव कंट्रोल है ये, क्वालिटेटिव, ठीक है। क्वालिटी में आपका marginal requirement, do and don'ts, do and don'ts, ठीक है, डू एंड डोंट आ जाता है मार्जिनल रिक्वायरमेंट में, क्वालिटेटिव में, ठीक है, और नो योर कस्टमर, ये ऐसी चीज़ें आती हैं। समझ आया? आंसर इसमें डी ऑप्शन बनेगा राइट आंसर। बैंक रेट क्या होता है, जिसमें आरबीआई जो होती है बैंकों को लोन प्रोवाइड करती है, यहाँ पे हमेशा लॉन्ग टर्म के लिए लोन प्रोवाइड किया जाता है। और रेपो रेट में हमेशा क्या होता है, बैंक, अ, आरबीआई जो होती है ये बैंकों को लोन देती है हमेशा शॉर्ट टर्म के लिए, शॉर्ट टर्म के लिए। ओपन मार्केट ऑपरेशन में क्या होता है, गवर्नमेंट सिक्योरिटी सेल और परचेज करी जाती हैं, अ, by the, uh, by the RBI on the behalf of government of India. किसके बिहाफ पे? गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के बिहाफ पे। समझ आया? और मार्जिनल रिक्वायरमेंट क्या होती है कि, अ, जो मार्जिनल रिक्वायरमेंट क्या होती है कि आपको पैसा, जो पैसा जब दोगे तो अगर कोई प्रॉपर्टी आपके पास गिरवी रखने आता है, बैंक के पास एक करोड़ की प्रॉपर्टी है, तो बैंक ऐसा नहीं है कि एक करोड़ का एक करोड़ ही लोन दे देगा। समझ आया? तो वो देखेगा साठ, सत्तर, पचहत्तर, जो भी आपका उसमें बैंक को ठीक बैठता है, तो मतलब कुछ पैसे बचा के अपने पास फिर वो लोन देता है। वो रीज़न सिर्फ ये होता है कि अगर कल को भाग गया बंदा, ठीक है, उसकी प्रॉपर्टी बेच के उतना पैसा तो हम, अ, पूरा कर पाएँ। तो ये चीज़ें होती हैं इसमें। तो इसमें आंसर क्या बनेगा आपका, डी ऑप्शन बनेगा right answer. Marginal requirement is the correct answer. समझ आया जी? डी ऑप्शन बनेगा, करेक्ट आंसर बनेगा। यहाँ पे देखिए जी, ये क्रेडिट कंट्रोल के आपके तरीके हैं। क्वांटिटेटिव मैंने आपको बता दिए थे, क्वालिटेटिव भी मैंने आपको बता दिए थे, moral suasion, margin requirement, consumer credit control, credit rationing, direct action. तो these are all the qualitative measures, these are all the qualitative measures. चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला बताइए, इनमें से मनी की एग्जाम्पल्स कौन सी हैं? मनी, मनी की एग्जाम्पल बताना है कि कौन सी है इनमें से। मनी वर्ड का मतलब क्या होता है? जो आपको हेल्प करती है किसी भी चीज़ के एक्सचेंज में आपको हेल्प करती है, ठीक है, और वो एक वैल्यू को स्टोर करके रखती है, तो दैट इज कॉल्ड मनी। तो करंट नोट, करेंसी नोट्स की बात करें, ऑब्वियसली बात है मनी है। कॉइन्स की बात करें, ये भी मनी है। टाइम डिपॉजिट जिसे हम क्या कहते हैं, आरडी और एफडी ये भी आपके पैसे हैं, बिल्कुल पैसे हैं। सेविंग अकाउंट भी पैसा है, करंट अकाउंट भी पैसा है, और इनको दोनों को हम क्या कह देते हैं, डिमांड डिपॉजिट कहते हैं। डिमांड डिपॉजिट इनको कहा जाता है। और टाइम डिपॉजिट में आरडी और एफडी आते हैं। तो ये सारे के सारे ही पैसे हैं हमारे देश में, सारे के सारे ही पैसे हैं हमारे देश में और हमारे बैंकों के पास पड़े होते हैं। तो इसका आंसर क्या बनेगा, सी ऑप्शन बनेगा राइट आंसर। जी समझ आया जी। आंसर इसमें क्या बनेगा, सी ऑप्शन बनेगा, करेक्ट आंसर बनेगा। C option is the right answer, C option. अगला बताइए जी। When the sun is near the horizon during the morning or the evening, it appears reddish. जब सन उदय हो रहा होता है, जब सन अस्त हो रहा होता है, तो उस टाइम पे लाल रंग दिखता है सन का। इस फिनोमिना का मतलब क्या है? What is the phenomena here? Actually ये क्या होता है, रेलेग, रेलेग्स लॉ होता है आपका, लॉ ऑफ स्कैटरिंग का, जो क्या कहता है कि हाँ अगर आपकी जो स्कैटरिंग होगी, स्कैटर्ड लाइट, वो किसके बराबर होगी, wavelength, fourth power of the wavelength के बराबर होगी। Fourth power of the wavelength के बराबर होती है ये, दैट इज द स्कैटरिंग। तो रेलेग लॉ ऑफ स्कैटरिंग बताता है। तो इसमें क्या होता है, आपका स्कैटरिंग ऑफ लाइट होता है, जिसके कारण वो रेडिश कलर हमें दिखाई देता है। और वैसे भी मैंने आपको बताया था, अगर blue colour of the sky, blue colour of the ocean, single colour phenomena, तो हमेशा स्कैटरिंग होता है। आंसर इसमें डी ऑप्शन बनेगा। और रिफ्लेक्शन क्या होता है कि एक जगह से यहाँ से कुछ चीज़ टकराई, वापस गई, ऐसे रिफ्लेक्शन होता चला जाएगा। डिस्पर्जन क्या होता है, जिसमें आपका सात कलर का फिनोमिना आपको देखने को मिलता है। और रिफ्रैक्शन क्या होता है, हमेशा बेंडिंग ऑफ लाइट होती है, light bending, bending of light देखने को आपको मिलता है। आंसर इसमें डी ऑप्शन बनेगा करेक्ट आंसर। क्लियर हो गया आप लोगों को, स्कैटरिंग ऑफ लाइट होता है, समझ आ गया। और स्कैटरिंग ऑफ लाइट के बारे में हमें रमन इफेक्ट, रमन जी ने बताया था, सीवी रमन जी ने, और रमन इफेक्ट उसको कहते हैं। 28 फरवरी जो है हमारा नेशनल साइंस डे होता है, इस दिन इन्होंने ढूंढा था नेशनल साइंस डे। आंसर इसमें डी ऑप्शन बनेगा correct answer, scattering of light जी बिल्कुल। और 400 टू 700 नैनोमीटर की आपकी विजिबल लाइट होती है, जो रेंज होती है 400 टू 700 नैनोमीटर। चलिए जी अगला देखिए, अगला क्वेश्चन देखिए जी क्या कहता है। Which of the following are prescribed as the duties of Vaishya according to the Dharmashastra?
धर्मशास्त्र के अकॉर्डिंग जो है, धर्म सूत्रा और धर्मशास्त्र के अकॉर्डिंग वैश्य जो थे तो इनकी क्या काम होता था, मैंने आपको बताया हुआ है। चार कास्ट वाइज वर्ण सिस्टम चार थे आपके, ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य और शूद्र। ये धर्मशास्त्र के अकॉर्डिंग है। ब्राह्मण क्या थे, जो वेदों को पढ़ते थे, पंडित होते थे। क्षत्रिय जो लड़ाई लड़ते थे, वैश्य जो बिजनेस करते थे, ट्रेड करते थे, और शूद्र जो इनको तीनों को सर्व करते थे। तो इसमें वैश्य वर्ड का मतलब क्या है, that is engaging in the trade. जो ट्रेड करते थे, व्यापारी लोगों को क्या कहते थे, वैश्य कहते थे। तो आंसर इसमें क्या बनेगा आपका, बी ऑप्शन बनेगा right answer. Only B is the correct answer. समझ आया जी, only B is the correct answer. Trade करते थे उनको हम क्या कहते थे, वैश्य वर्ड यूज किया जाता था। चलिए जी अगला आंसर बताइए। 2011 के सेंसस के अकॉर्डिंग जो है वर्किंग पॉपुलेशन को चार हिस्सों में डिवाइड किया गया था, चार कैटेगरीज के अंदर। तो वर्किंग पॉपुलेशन को चार हिस्सों में डिवाइड किया गया, इनमें से वो कौन सी कैटेगरी नहीं है, इनमें से वो कैटेगरी कौन सी नहीं है ये बताना है। कल्टीवेटर्स जो है वर्किंग कैपिटल में, वर्किंग पॉपुलेशन में आता है। हाउस होल्ड इंडस्ट्री वर्कर भी आपका इसमें आता है जो कैटेगरी में डिवाइड किया था। एग्रीकल्चर लेबरर भी इसमें आता है, डोमेस्टिक लेबर नहीं आता, और चौथा आता है आपका मार्जिनल लेबरर, मार्जिनल लेबरर आता है। समझ आया? तो भाई इसको चार हिस्सों में डिवाइड किया गया है वर्किंग पॉपुलेशन को अकॉर्डिंग टू द 2011 सेंसस, 2011 सेंसस के अकॉर्डिंग। तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या बनेगा, बी ऑप्शन बनेगा राइट आंसर। ये आपका गलत है, बाकी तीनों आपके राइट आंसर बनेंगे, क्योंकि इन्होंने पूछा था इस क्वेश्चन में कि कौन सा नहीं है, not one of the one of them पूछा था, तो आंसर इसमें बी ऑप्शन बनेगा। देखिए <clears throat> मैं आपको एक चीज़ बताता हूँ, आप काफ़ी बच्चे पता पता है ये सोचते हैं कि यार सर पता नहीं क्या क्वेश्चन करवाई जा रहे हैं, ठीक है। पेपर में जब ऐसे क्वेश्चन देखने को मिलते हैं ना तो आपको पता क्या लगता है, out of syllabus, out of syllabus, ये कहाँ से आ गया, इतना टफ कहाँ से आ गया। ये कोई टफ पेपर नहीं है, ये कोई कोई टफ क्वेश्चन नहीं है, मैं आपको बता दूं, ठीक है। और अगर आपने पढ़ा हुआ है तो बिल्कुल आपको आसान लगेगा, लेकिन हाँ हम इन चीज़ों को दूर कर देते हैं, हम चीज़ों को पढ़ते नहीं हैं, हम कहते हैं कि यार ये क्वेश्चन थोड़ा आएगा, ऐसे थोड़ा क्वेश्चन आते हैं पेपर में, हम ये मेंटेलिटी लेके पढ़ते हैं, ये क्वेश्चन थोड़ा आते हैं। समझ आया जी? आंसर इसमें क्या बनेगा, बी ऑप्शन बनेगा, करेक्ट आंसर बनेगा। चलो अगला बताओ, इनमें से कौन सा जो स्टेटमेंट है वो करेक्ट है आपका, इनमें से कौन सा करेक्ट है स्टेटमेंट बताइए जी। Which of the following are the correct statement? Satavahana ruled over the parts of western India and Deccan. बिल्कुल महाराष्ट्र वाला पार्ट और आंध्र प्रदेश वाला पार्ट इनके पास था, और सतवाहन्स को आंध्रास भी बोला जाता था।
आंध्रास, ठीक है। और, अ, जो है इनकी कैपिटल थी अमरावती। अमरावती प्रतिष्ठान, प्रतिष्ठान और अमरावती इनकी कैपिटल थी। सिमुका वॉज द फाउंडर और Gautamiputra Satakarni was the main king in the, uh, Satavahana dynasty. जब सतवाहना डायनेस्टी साउथ में रूल कर रही थी तो नॉर्थ में रूल कर रहा था मौर्य एम्पायर, ये आपको ध्यान रखना है। So it was a divide between the, uh, between the north and the south, मतलब ये मेन होते थे, साउथ में श-, uh, सतवाहन थे और नॉर्थ में आपके दैट इज मौर्य एम्पायर था। This is very important part, समझ आया? तो पहला पॉइंट आपका बिल्कुल सही है। Satavahana repaired and rebuilt the Sudarshan lake, गलत पॉइंट, गलत है। सुदर्शन लेक को बनवाया किसने था? मौर्य एम्पायर, मौर्यन की, अ, अ, जो है मौर्यंस ने बनाया था। फिर इसको रिपेयर करवाया गया था रु-, अ, रुद्रदमन ने, जो शक वंश का राजा था। फिर इसको रिपेयर किसने करवाया था? स्कंदगुप्त ने, जो गुप्त वंश का राजा था। और ये कहाँ पे देखने को मिलती है? जूनागढ़ इंस्क्रिप्शन में देखने को मिलती है, जूनागढ़ इंस्क्रिप्शन ऑफ रुद्रदमन। समझ आया आप लोगों को जी? तो इस क्वेश्चन का दूसरा स्टेटमेंट गलत है। Only one is the correct answer, only one is the right answer, one only is the correct one. समझ आया जी? वन ऑप्शन बनेगा, करेक्ट आंसर बन जाएगा जी। इनकी कैपिटल बड़ी इंपॉर्टेंट है, प्रतिष्ठान एंड अमरावती, बहुत बार पेपर में आती है ये जी। प्रतिष्ठान एंड अमरावती, प्रतिष्ठान को पैथान भी कहते थे, प्रतिष्ठान और पैथान और जो है अमरावती। आंसर इसमें ए ऑप्शन बनेगा राइट आंसर। अगला बताइए जी। बिल्कुल ये बच्चे ने बहुत अं-, सही दिया है, गौतमी पुत्र सतकर्णी, मतलब क्या हो गया कि अपनी माता का नाम आगे लगाया है, तो दैट इज मैट्रियार्कल सोसाइटी थी। मैट्रियार्कल, मैट्रियार्कल वर्ड का मतलब क्या होता है? जो माता के नाम पे हो। अगला क्वेश्चन देखिए, in human being certain chemicals which cross the synapses between the nerve cell are released from. मानव में कुछ खास रसायन जो तंत्रिका कोशिकाओं के बीच के अंतर को पार कर देते हैं उनको क्या कहते हैं? <clears throat> जल्दी बताइए जी। Certain chemicals which cross a synapses, तो ये कौन करते हैं क्रॉस, देखते हैं। तो यहाँ पे देखिए जी, यहाँ पे आपका ये आ, मतलब साइनेप्सिस बनता है यहाँ पे, तो यहाँ पे एंडिंग पॉइंट है, नर्व्स के एंडिंग पॉइंट है, एक्सॉन टर्मिनल्स हैं, और दूसरा आपका यहाँ पे आ जाता है डेंड्राइट्स वगैरह। तो यहाँ पे जो आपके नर्व्स के नर्व्स के क्या होते हैं, टर्मिनल्स होते हैं, वहाँ पे आपके क्या बनते हैं, साइनेप्स बनते हैं, और सिग्नल ऐसे चलता है आपका, ये सेंड करता है सिग्नल और ये आपका रिसीव करता है सिग्नल, और बीच में बनता है आपका साइनेप्स। तो ये पार्ट आपका देखने को मिलता है। सो ये कहाँ पे बनेंगे, ये बनेंगे आपके nerve ending of the nerve cell, that is nerve ending of the nerve cell. यहाँ पे आपका साइनेप्स बनता है और यहीं से सारी चीज़ें रिलीज होती हैं। नर्व सेल की बात करता हूँ तो नर्व सेल को हम क्या कहते हैं, न्यूरॉन कहा जाता है, और neuron is the longest cell of the body, सबसे लंबा सेल होता है। और अगर एक बार इसको ये टूट जाए तो ये दोबारा नहीं बन सकता। तो ये क्या होती है, मिनिमम रीजनरेशन पावर।
मिनिमम रीजनरेशन पावर होती है, दोबारा से बनने की शक्ति इनमें कम होती है। तो आंसर इसमें क्या बनेगा आपका? सी ऑप्शन बनेगा, करेक्ट आंसर बनेगा। समझ आया? सी ऑप्शन। हाँ, न्यूरोलॉजी वगैरह तो है ही है, न्यूरोलॉजी वगैरह तो है ही है। Which juice secreted by the organs in the alimentary canal play an important role in the digestion of fat? Digestion of fat की बात कर रहा है, फैट मतलब लिपिड, लिपिड को डाइजेस्ट करने में कौन सा चीज़ काम आता है? देखिए start with the first option चलते हैं, मतलब स्टार्टिंग से चलते हैं। माउथ में कार्बोहाइड्रेट की डाइजेशन होती है, ठीक है, तो यहाँ पे तो आपके एंजाइम होते हैं सलाइवरी अमाइलेज जिसे आप टाइलिन कहते हैं, और माल्टेज होता है, और यहाँ पे कुछ भी नहीं है। फिर आ जाओ स्टमक के ऊपर, स्टमक में होता है आपका क्या, हाइड्रोक्लोरिक एसिड होता है जिसे म्यूकस कहा जाता है, सॉरी हाइड्रोक्लोरिक एसिड होता है, हाइड्रोक्लोरिक एसिड होता है ओनली, ये आपकी डाइजेशन करवाता है यहाँ पे, और म्यूकस हाइड्रोक्लोरिक एसिड को मतलब उसकी कंसंट्रेशन को मेंटेन करके रखता है। फिर उसके बाद आता है स्मॉल इंटेस्टाइन, जिसमें आप, आपका आता है बाइल जूस आता है और पैंक्रेटिक जूस आता है। बाइल जूस जो होता है सिर्फ और सिर्फ लिपिड को खत्म करता है, लेकिन पैंक्रेटिक जूस के अंदर तीन चीज़ें होती हैं, आपकी तीन एंजाइम होते हैं, एमिलेज जो आपके कार्बोहाइड्रेट को डाइजेस्ट करता है, लाइपेज जो फैट को डाइजेस्ट करता है, और आपका that is trypsin, that is called trypsin जो आपका प्रोटीन को डाइजेस्ट करता है ये। और इसी कारण जो है पैंक्रेटिक जूस को हम क्या बोलते हैं, पैंक्रेटिक जूस को बोला जाता है complete digestive juice, complete digestive juice बोला जाता है। समझ आया? तो इसका आंसर क्या बनेगा आपका, थर्ड ऑप्शन बनेगा राइट आंसर। पैंक्रेटिक जूस तो ठीक है, सलाइवा मैंने आपको बताया कार्बोहाइड्रेट को, क्योंकि सलाइवा के अंदर होते हैं एंजाइम, सलाइवरी एमाइलेज और टाइलिन, और दूसरा होता है माल्टेज। सलाइवा हो गया हाइड्रोक्लोरिक एसिड, ये नहीं आएगा, तो आंसर इसमें ओनली थर्ड ऑप्शन बनेगा, राइट आंसर बनेगा जी। Third option is the correct answer, third option. ये मैंने आपको बताया था कि जब भी आपको फाइलम के ऊपर क्वेश्चन पूछा जाता है वो उनकी जो है मेनली एग्जांपल्स के ऊपर क्वेश्चन पूछा जाता है, या फिर उसका एक कोई मेन फीचर हो, जैसे कि प्रॉन हो गया, बटरफ्लाइज हो गया, ये सेम फाइलम के ऊपर बिलोंग करते हैं। ये फाइलम किसकी प्रेजेंस होती है, इनमें होता है ज्वाइंटेड लेग्स, इनमें क्या होती हैं, ज्वाइंटेड लेग्स होती हैं, लेग्स इनकी ज्वाइंट होती हैं। समझ आया? बी ऑप्शन बनेगा राइट आंसर। और एक इस फाइलम से बिलोंग करते हैं, आर्थ्रोपॉड से बिलोंग करते हैं, इनकी सबकी जो देखिए लेग्स जो है ना वो ज्वाइंट है। समझ आया? ये प्रॉन हो गया, स्पाइडर हो गया, स्कॉर्पियन हो गया, बटरफ्लाइज हो गया, क्रैब्स हो गया, ये सारे मैं लिख देता हूं यहाँ पे, spider, scorpions, butterfly, crab. So these are the example. और जो है ये आपको देखने को मिलती हैं किसकी, आर्थ्रोपॉड की। और आर्थ्रोपॉड जो है सबसे बड़ा आपका, सबसे बड़ा जो है ये क्या है, फाइलम है, सबसे बड़ा फाइलम है ये आर्थ्रोपॉड्स, जॉइंटेड लेग्स। अगला बताओ, इलेक्ट्रिक लैंप जो है इलेक्ट्रिक लैंप जो है ये किसने डिस्कवर किया था? इलेक्ट्रिक लैंप जो है ये किसने इन्वेंट किया था? नॉट डिस्कवर, इन्वेंट किया था। तो ये है आपका थॉमस एल्वा एडिसन जो यूएसए से बिलोंग करते थे। आंसर इसमें क्या बनेगा? सी ऑप्शन बनेगा राइट आंसर। और इन्होंने, अ, श-, जो है इलेक्ट्रिक रेजर, इलेक्ट्रिक रेजर के बारे में बात करी थी। और हैरिसन ने क्या किया था? मैकेनिकल रेफ्रिजरेशन के बारे में, फादर ऑफ मैकेनिकल रेफ्रिजरेशन, ठीक है। और ये हम्फ्रे डेवी ने डेविस लैंप, समझ आया जी। आंसर इसमें क्या बनेगा? ओनली थर्ड ऑप्शन बनेगा right answer, Thomas Alva Edison, electric lamp, ये है जी थॉमस एल्वा एडिसन। अगला बताओ, प्लास्टर ऑफ पेरिस के ऊपर क्वेश्चन है जी। प्लास्टर ऑफ पेरिस जो है वो किस चीज का बना होता है, कहां से बनता है? कैल्शियम सल्फेट हेमीहाइड्रेट कहते हैं, that is called POP, that is called calcium sulphate hemihydrate इसको कहा जाता है। और ये बनता है कहां से? जिप्सम से बनता है। आंसर इसमें सी ऑप्शन बनेगा, C S O four dot two H two O, समझ आया, इससे बनता है। क्लियर हो गया। और इसको गर्म किया जाता है, वाटर मॉलिक्यूल को निकाल दिया जाता है और आपका पीओपी रह जाता है। आंसर इसमें क्या बनेगा? थर्ड ऑप्शन बनेगा। और मैंने हमेशा बताया था कि जिप्सम को हम डालते हैं सीमेंट के अंदर। सीमेंट के अंदर जिप्सम को इसीलिए डाला जाता है क्योंकि इसका सेटिंग टाइम को इंक्रीज करने के लिए, सेटिंग टाइम को इंक्रीज करने के लिए पहला पॉइंट, या फिर आप ऐसे कह सकते हो कि सेटिंग रिएक्शन को कम करने के लिए, रिएक्शन को क्या करना है, कम करना है, और टाइम को क्या करना है, बढ़ाना है। तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या बनेगा? थर्ड ऑप्शन बनेगा right answer. Gypsum is the correct answer. Answer इसमें थर्ड ऑप्शन बनेगा right one, gypsum is the correct answer. Very very important, clear. Cement के अंदर होता है लाइमस्टोन और क्ले वगैरह देखने को मिलती है, जिप्सम डाल दिया जाता है। Marble is calcium carbonate. Answer is third option is the right answer, gypsum. ये वही चीज है जो मैंने आपको बताई है। अगला बताइए, क्रोमोसोम नंबर जो होता है किसी भी स्पीशीज में क्या होता है? क्रोमोसोम नंबर, हमारे क्रोमोसोम कितने हैं? 46। पूरी जिंदगी हमारे 46 क्रोमोसोम ही रहेंगे, यानी कि 23 पेयर। 23 पेयर में दो होते हैं, 22 एंड 1, 22 तो सब में सेम है, गर्ल्स और, गर्ल्स और बॉयज में। इनको क्या कहते हैं हम? ऑटोसोम्स कहा जाता है, जो हमारी बॉडी ग्रोथ के लिए चाहिए होता है, बॉडी ग्रोथ के लिए, ठीक है। और एक होता है आपका सेक्स क्रोमोसोम, सेक्स क्रोमोसोम, जिसमें हम एक्स एक्स और एक्स वाई को कंक्लूड करते हैं। एक्स एक्स जो होता है ये आपका फीमेल्स के अंदर होता है और एक्स वाई जो होता है वो मेल्स के अंदर होता है। तो इट मीन्स जो क्रोमोसोम नंबर है वो हमेशा क्या रहेंगे, कांस्टेंट रहेंगे, कांस्टेंट स्थिर रहते हैं। और मैंने आपको बताया था कि सेल डिवीजन में क्रोमोसोम हमेशा हमें मेटाफेज स्टेज में देखने को मिलते हैं, मेटाफेज स्टेज में देखने को मिलते हैं। तो आंसर इसमें क्या बनेगा जी, आंसर इसमें क्या बनेगा आपका सी ऑप्शन बनेगा, कांस्टेंट रहेंगे सारी उम्र में। तो यहाँ पे देख लीजिए क्रोमोसोम ये राउंड वॉर्म 4 हैं, राइस 24 एंड ह्यूमंस के 46, चिंपैंजी के 48, डॉग के 78 पूछे जा सकते हैं, ठीक है। और राउंड वर्म का नाम देखिए जी पैरास्कैरिस इक्वेरम, राइस का जो नाम है ओराइजा सैटिवा, होमोसेपियन हमारा नाम है that is called pan ट्रोगो, ट्रोग्लोडाइट्स, ये जो है चिंपैंजी का नाम है, कैनिस फैमिलिस जो है डॉग का नाम देखने को मिलता है। चलिए जी अगला आंसर बताइए। Who advocated new Buddhism? New Buddhism के बारे में किसने बताया था? बुद्धिज्म तो अलग चीज़ है, न्यू बुद्धिज्म यानी कि नया अवतार, ठीक है। 1956 में बात हुई थी, ये डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जी ने बुद्ध धर्म को अपना लिया था और इनको कहते थे न्यू बुद्धिस्ट कहा जाता था। बिल्कुल आंसर इसमें क्या बनेगा, सी ऑप्शन बनेगा right answer. Ambedkar ji is the correct answer. Ambedkar ji के बारे में बात करते हैं तो ड्राफ्टिंग कमेटी के चेयरपर्सन है, तीनों राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस में इन्होंने पार्टिसिपेशन किया था। अंबेडकर जी का पेपर है मूक नायक, याद रखना है आपको, मूक नायक। गांधी अंबेडकर पैक्ट हुआ था 1932 में, जो रिजर्वेशन के लिए था, 10 साल के लिए रिजर्वेशन मिली थी। राधा कृष्णन जी जो है हमारे देश के सेकंड प्रेसिडेंट हैं और पहले वाइस प्रेसिडेंट, पहले वाइस प्रेसिडेंट बने थे और बाद में इनकी पोस्ट आई थी प्रेसिडेंट की। लेकिन वाइस प्रेसिडेंट बनने से पहले कौन थे ये? अम्बेसडर थे सोवियत यूनियन के। समझ आया? टैगोर, अमेद, अगर मैं कहूँ अबेंद्रनाथ टैगोर, अबेंद्रनाथ टैगोर, नॉट रविंदर, अबेंद्र, अबेंद्रनाथ टैगोर की बात करता हूं तो ये इन्होंने भारत माता की पेंटिंग बनाई थी, भारत माता पेंटिंग इन्होंने बनाई थी। और रविंद्रनाथ टैगोर जी की बात करता हूं तो रविंद्रनाथ टैगोर जी वो पर्सन है, रविंद्रनाथ टैगोर जी वो पर्सन है, रविंद्रनाथ टैगोर जी वो पर्सन है जिन्होंने नाइटहुड का टाइटल वापस किया था जब आपका, जब आपका ये जलियांवाला बाग हत्याकांड हुआ था, ठीक है। विवेकानंद जी की बात करते हैं तो विवेकानंद जी का ओरिजिनल नेम है नरेंद्रनाथ दत्ता और अजीत सिंह ऑफ खेतरी ने इनका नाम दिया था विवेकानंद। विवेकानंद जी के गुरु का नाम है गदाधर चट्टोपाध्याय, जो बाद में जिनका नाम प्रचलित हुआ था रामकृष्ण परमहंस के नाम से। इसी कारण जो है विवेकानंद जी ने रामकृष्ण मिशन स्टार्ट किया था। क्लियर हो गया? सो ये आपको पता होना चाहिए। तो आंसर इसमें क्या बनेगा? थर्ड ऑप्शन बनेगा, करेक्ट आंसर बनेगा। समझ आया जी? आंसर इसमें थर्ड ऑप्शन बनेगा, right answer. Ambedkar ji is the correct answer. यहाँ पे देखिए जी क्या है, life should be great rather than the long, I like the religion that teaches liberty, equality and fraternity, ये इनके वर्ड्स हैं। आरबी जो है, जो बेस्ड है हिल्टन यंग कमीशन की रिकमेंडेशन से, वो इन्होंने आइडिया दिया था। और ये Indian jurist, economist, politician and social reformer रहे हैं। 14 अप्रैल जो है इनका बर्थडे होता है, 6 दिसंबर इनकी जो है डेथ एनिवर्सरी होती है।
Architect of constitution of India कहते हैं। मॉडर्न बुद्धिस्ट मूवमेंट जिसे आप न्यू बुद्धिस्ट कहते हैं, दलित विमेन और लेबर क्लास के लिए इन्होंने बहुत ज़्यादा काम किए थे। तो Bharat Ratna Baba Saheb Ambedkar ji, that is doctor Bhimrao Ambedkar, ये आपको देखने को मिलता है। Clear? So these are very important part. Clear हो गया आप लोगों को? सो गाइज ये है आज के लेक्चर के अंदर क्वेश्चन। बाकी आज रात को हमारी चलेगी मैराथन क्लास रात को नौ बजे, सो सारे आना उस क्लास में देखने के लिए। और अगर आपको क्लास अच्छी लगी तो लाइक कर देना, शेयर कर देना। और बाकी आपको जो अपडेट्स हैं वो आपको टेलीग्राम चैनल के ऊपर मिलते रहते हैं। यहाँ पे मेरे साथ यहाँ पे एक लाख छत्तीस हज़ार प्लस बच्चे जुड़े हुए हैं, तो आप भी आके यहाँ पे जुड़ सकते हैं। और इंस्टाग्राम के ऊपर dr vipan goyal के नाम से आप मुझे फॉलो कर सकते हैं। मेरे दो पेड कोर्सेज आते हैं, टेन थाउजेंड एमसीक्यू कोर्स, जिसके अंदर हम चैप्टर वाइज एमसीक्यू डिस्कस करते हैं डिटेल में। जैसे अभी हम एमसीक्यू डिस्कस कर रहे थे, यहाँ पे हम चैप्टर वाइज एमसीक्यू डिस्कस करते हैं। यहाँ पे मैंने चैप्टर वाइज तो डाले ही डाले हैं, प्लस आपके स्टेट पीसीएस को फोकस करके और आपके डिफेंस एग्जाम को फोकस करके, यूपीएससी को फोकस करके और आपके एसएससी को फोकस करके भी अलग से फोल्डर मैंने इसमें तैयार किए हैं, तो उसको भी आप देख सकते हैं। और इसमें आपका कोड है विपन फिफ्टीन, या यूज़ करेंगे डिस्काउंट मिल जाएगा। जीएस कोर्स जो है हमारा पूरा का पूरा थियरी कोर्स है ये, और इसके अंदर ये वाला कोड लगाएंगे तो डिस्काउंट अगेन मिल जाएगा आपको। तो खरीद कहाँ से सकते हो आप ये कोर्सेज? दो जगह से, एक तो STUDY iq ऐप से और एक कर सकते हो study I Q dot com से। जैसे आप इसको ओपन करेंगे आपको स्क्रीन के ऊपर नजर आएगा होम पेज, यहाँ पे दिखेगा best selling courses, view all का बटन। इस व्यू ऑल के बटन को दबाना, जैसे आप दबाएंगे टेन थाउजेंड एमसीक्यू कोर्स दिखेगा तीसरे नंबर के ऊपर और जीएस कोर्स आपको नजर आएगा चौथे नंबर के ऊपर। समझ आया? सो जो भी कोर्सेज आपको अच्छे लगते हैं आप परचेज कर सकते हैं। ये वाले कोर्सेज द्वारा मेरे द्वारा बनाए गए हैं दोनों के दोनों, ठीक है। और अगर आपका हाल फिलहाल में कोई पेपर है और एक महीने में, दो महीने में, तीन महीने में कोई पेपर है, ठीक है, तो आप टेन थाउजेंड एमसीक्यू कोर्स को देख सकते हैं। और अगर आपको बिल्कुल बेसिक क्लियर करने हैं, बेसिक बिल्कुल भी नहीं पता आप लोगों को, तो जीएस कोर्स से आप बेसिक्स क्लियर कर सकते हैं। समझ आया? सो गाइज ये हैं आज के लेक्चर के अंदर क्वेश्चन। मिलते हैं रात को नौ बजे। Good luck guys, take care, bye bye and जय हिंद।